वोट फुगुड में अब रुख करते हैं मध्यप्रदेश का जहां इन दिनों अजब गसब तरीके से चुनाफ परचार हो रहा है M.P. की जबलपूर में इन दिनों धाई अक्षर चुनाफ का बेहद चर्चा में अभियान बना हुआ है अब ये धाई अक्षर क्या है दरसल जबलपूर में एक उमीदवार ने अपना नाम बदलकर धाई अक्षर रख लिया है तो वहीं एक और नेता जी हैं जो परचार के दोरान वोटर से पहले वोट मांग रहे हैं और फिर नोट मांग रहे हैं क्या है पूरा मामला जाने के लिए देखिए हमारी ये रिपॉर्ट बात तो ठीकी है अपना MP घजब भी है और अजब भी लेकिन साथ में उतने ही अजब और घजब है MP वाले भी अब क्यूंकि मौसम चुनावी है तो आपकी मुलाकात ऐसे ही दो अजब घजब MP वालों से हम करवाएंगे इन में से एक हैं वो जो पहले से नेता नगरी के वासी है तो वहीं दूसरे फिलहाल भावी नेता जी की श्रेणी में आते हैं बात आगे बढ़ाएंगे और मामला समझाएंगे लेकिन पहले ज़रा ये सुनिये जबलपूर की गलियों में निकले नेता जी जनता से वोट तो मांग ही रहे हैं साथ में नोट भी मांग रहे हैं मामला दरसल कुछ यू है कि जबलपूर में कॉंग्रेस उमीदवार दिनेश यादव ने प्रचार का ये अनोखा तरीका निकाला है गली, महले, मकान, दुकान, बाजार या घरबाद, नेता जी जहां भी जा रहे हैं लोगों से चुनाओ लड़ने के लिए मदद की गुहा लगा रहे हैं मज़े की बात ये कि लोग मदद भी कर रही है अब यादव जी को वाकई पैसे की दरकार है या बस केवल ये प्रचार है कहना मुश्किल है लेकिन अपनी सहनों की मांग के लिए नेता जी पार्टी के पास पैसे की कमी का हवाला दे रहे हैं अब मिलिए घजब MP के दूसरे अजब उमीदवार से वैसे पूरा नाम इनका राकेश सोनकर है लेकिन भावी नीता जी ने अपना पूरा नाम बदल का दो और आधा यानि धाय अक्षर का रख लिया है सिर्फ नाम ही नहीं बलकि चुनाओ लड़ने के पीछे इनका एजेंडा भी खास है बता दें राकेश सोनकर अभी तक 6 बार विधानसभा और 5 बार लोगसभा चुनाओ लड़ चुके हैं साथी एक बार ये मेर का भी एलक्षन लड़ चुके हैं और हर चुनाओ में इनकी जमानत जब्त हो चुकी है इसके बावजूद एक बार फिर ये लोगसभा चुनाओ में ताल ठोक रहे हैं लेकिन खुद चुनाओ प्रचार नहीं करना चाहते आम लोगों को राकेश सोनकर की बाते तो अच्छी लगती हैं लेकिन हर किसी का यही कहना है कि इन्हें लोगों के बीच आना चाहिए तभी इनका चुनाओ लड़ना साथ सकोगा पब्लिक के भी जब तक वो जाएंगे नहीं जब तक पब्लिक को वो अपनी अवेरनस बताएंगे नहीं ऐसे हर कोई उनको नहीं जानता मैं आज अगो बारा साल से चुनाओ जीत लड़ रहे हैं तो मैंने आज उन्हें पहरी बर देखा है बहराल अब चर्चा हो रही है तो लोग राकेश सोनकर को जानने लगे हैं जबलपूर में पहले चरण में ही 19 अपरेल को मददान है देखना ये होगा कि इस बार जनता इन्हें स्विकार करती है या नहीं जबलपूर से धीरज शा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट गुड डिस टुडे वोट पर कुड में आप आपको ले चलेंगे उत्राखन जहांके वोटर्स ने इस बार चुनाव के बहिशकार का एलान कर दिया है देरादून के एक इलाके के वोटर्स ने साफ लफजों में प्रशासर और निताओं तक अपना संदेश पहँचा दिया है संदेश है कि चुनावी मौसम में वोट मांग कर शर्मिन ना मत कीजे हमारे गाउं मत आईए हमसे वोट मत मांगिए लोगतंत्र में वोटर ही भागे विधाता माना चाता है ऐसे में लोगतंत्र के महुतसफ से पहले ऐसा क्या हुआ कि देरादून के वोटर्स ये कदम उठाने का एलान कर रहे हैं और उसे भी जरूरी बाती है कि इंका इरादा बतलने के लिए सिस्टम अब क्या कदम उठाने वाला है जब तक हमारी रोड नहीं बनेगी तब तक हम भीक देने को तयार हैं लेकिन वोट देने को नहीं उतराखंड की राजधानी देरादून से केवल 20 किलोमीटर दूर मिसराज पट्टी में लगा ये लाल रंग का बोर्ड लोकतंत्र में एक नागरिक के अधिकार और कर्तव्यों की बीच की लड़ाई का दस्तावेज है वो लड़ाई जो मिसराज पट्टी के लोग कई सालों से लड़ रहे हैं शासन और प्रशासन को नीद में से जगाने के नारे लगाते लोग आपको अपनी टीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं अब एक नजर उस सड़क पर डाल लीजिए जिस पर ये लोग खड़े हैं ये वही आम लोग हैं हर चुनाओं में इस उमीद के साथ बोट डालने के लिए लंबी कतारों में लगते हैं कि जिसे वो चुन रहे हैं वो उनके लिए बेहतर वर्तमान और बेहतर इन भविश्य के रास्ते बनाएगा लेकिन भविश्य की क्या बात और कल की कौन सी उमीद जब वर्तमान ही कई बरसों से इस तूटी सड़क पर हिचको ले खा रहा है पहले आजादी आई फिर आजादी की 75 सालगिरा राजधानी देहरादून से महस 20 किलोमीटर की दूरी पर मौझूद आठ छोटे छोटे गाउं की ग्राम पंचायत मिस्राज पट्टी के लोग हर रोज 5 से 6 किलोमीटर के इसी उबढ़ खाबड और पत्रीले पहाडी रास् परकारे आई और गई मगर मिस्राज पट्टी के लोगों की सड़क की मांग अब तक अधूरी है यही वज़े है कि मिस्राज पट्टी के लोग चुनाओ का वहिश्कार करने का ऐलान कर चुके हैं सरकार चाए कोई सीब्यों चाए कॉंग्रेस हो चाए वीजेपी हो हमें सरकार से यही मांग है पूरी गराम वाचो से गरामचेतर वाचों की यही मांग है कि सरकार कम से कम हमारे मिस्राज पट्टी में एक रोड बना के तो दे दे गाउं में लगे इस लाल पोस्टर और गाउं वालों की फैसली की खबर जब परशासन तक पहुंची तो हड़कम समझ गया आनन फानन में अधिकारियों की एक टीम वोटर भागय विदाहता को मनाने के लिए पहुंची कि हमारी जब इसका सन्वा गामिन साथ में तो पहले वाले में तो कि लिए रहे हैं कि अगर थोड़ा बहुत काम करके वह प्रॉपर डंक से बन जाए तो उसमें ग्यामिन उनसे बात की जाए और हमारी विभाग्मिस परियास करेंगे कि धनके उपलबता होने पर हो जाए लेकिन कई विभागों के अधिकारियों के टीम मिलकर भी लोगों को मना नहीं पाई घंटों तक चली बातशीत के बाद लोगों ने साफ कहा कि जब तक उन्हें सक्षम अधिकारी लिखित में आश्वासन नहीं देते तब तक वो चुनाओ वहिशकार से पीछे हटने वाले नहीं है अधिकारी यांपर आयन है किसी भी परगार से लोगों को गन्मेंस कैसे कर पाएंगे एक तरफ शासन और प्रशासन लगतार ये कवायत कर रहा है कि ज्यादा से ज्यादा लोग अपने लोक तांत्रिक अधिकार का इस्तिमाल करें देश का वोटिंग प्रतिशत बढ़े लोग अपने जिम्मेदारी निभाएं लेकिन यहां सवाल ये भी है कि क्या जिम्मेदारी सिर्फ वोटर के ही होती है क्या चुनावी सिस्टम के विपरीत छोर पर खड़े वोट मांगने वालों और देने वालों के बीच वादों और उन्हें निभाने की प्रतिबधता जैसी कोई परंपरा लोकतांत्रिक विवस्था में नहीं है अगर है तो फिर बेहतर यही होगा कि जिनकी जवाब देही बनती है वो जल्द ही मिसराज पट्टी पहुँचकर वादा निभाने का वादा यहां की जनिता को अपकी बार लिखित में दे आएं ताकि चुनावी उत्सव में पढ़ते दिख रहे इस विगन को समय रहते टाला जा सके देरादून से टीना साहू के साथ ब्यरो रिपोर्ट गुड निस टुडे वोट फर कुड में मेरे आने आदिती के साथ बस इतना ही मुझे दीजे जास तो आद देखते रहे जी एंट रियानी गुड निस टुडे